दोस्तों जैसे कि आप सभी को पताई होगा कि कल राम मंदिर पर सुप्रीम कोट का निर्णे आने वाला है तो मैं आप सभी से बस यही प्रातना करता हूँ कि सभी शांती सयम बनाए रखे मजग में भी कोई भी ऐसी पोस्ट मत करिये या किसी भी ऐसी पोस्ट को लाइक या शेर तक मत करिये जिससे लगे कि यह पोस्ट समाज की शांती के लिए एकता के लिए प्यार भाईचारे के लिए सही नहीं है या ऐसी कोई post जो हमें लगे कि ये हमारे प्यार और भाईचारे में दरार डाल सकती है तो ऐसी किसी post को like या share तक मत करिये कोई meme तक मत बनाईए या किसी meme को share तक मत करिये पूरे देश में social media पर police बहुत ही कड़ी निकरानी रख रही है इसलिए अगर आप किसे ऐसी पोस्ट को लाइक या शेर भी करते हैं तो भी इस पर भी कड़ी कारवाई हो सकती है तो ऐसी किसी मज़ाग में बनाए गए मीम को पोस्ट को लाइक या शेर तक मत करिए अयुद्या में तो 12,000 से ज़्यादा पूलिस कर्मी, 4,000 से ज़्यादा पेरे मिलेटरी के हमारे जवान उसके अलावा 1600 गाओं में 16,000 से ज़्यादा से ज़्यादा से वाको को तक पेनात हिया गया है तकि वो लोकल लेवल पर भी ध्यान रख सके और पूरे देश में भी पूलिस बहुत ही सुरक्षा का पुर्णुरूप से वो ध्यान रख रहे हैं विवस्ता का तो हम सब का भी करतवे बनता है कि हम सभी समाज की प्यार, शांती, एकता, भाईचारे को बनाए रखे सुप्रिम कोट का जो भी निरने हो उसे हमें उसका स्वागत ही है और हमें बस एकी ध्यान रख रहा है कि कोई भी किसी भी प्रकार से समाज की शांती, एकता, प्यार और भाईचारे में कोई दरार ना डाल सके कोई भी ऐसी पोस्ट, अगर किसी पत्रकार हो, कुई भी बड़ा से बड़ा व्यक्ति या कोई भी हो, किसी के भी ऐसी पोस्ट को जो सही नहीं लगे आपको, उसको शेर मत करिये, लाइक मत करिये, कमेंट भी मत करिये लेकिए दोस्तों समाज के सभी वरक्चाईवे, किसी भी मत पंत संप्रदाय से हो, सभी न्याय व्यवस्ता में सुप्रीम कोर्ट में पुर्न रुप से विश्वास रखते हैं, और कल जो भी निरने आएगा, सभी उसका खुले दिल से स्वागत करेंगे, इसमें कोई शक न बनाएगे, मीम का भी उपियोग करके, उसका भी गलत तरीके से उन्होंने फाइदा उठाने की कोशिश की थी, कि वहापर जमीन खरीदने वाले हैं, खरीद सकते हैं, या शादी करत, जो भी हो, जो कि गलत पोस्त थी है, इसी किसी भी प्रकार का मीम या इसी पोस्त नहीं क की जानी चाहिए, कि उसका भी कुछ लोग गलत फाइदा उठा सकते हैं, इसलिए किसी मीम को भी मत बनाईए, शेर पोस्त कुछ भी मत करिए, अभी आधरनिय प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी देश की जनता से प्रार्थना करते हुए एक पोस्त की है, जो मैं अभी आपक को पढ़ कर सुनाता हूँ, अयोध्या पर कल सुप्रीम कोर्ट का निरने आ रहा है, पिछले कुछ महिनों से सुप्रीम कोर्ट में निरनतर एक विशे इस विशे पर सुनवाई हो रही थी, पुरा देश उत्सुकता से देख रहा था, इस दोरान समाज के सभी वर्गों की कि तरब से सद्भावना का वातावरन बनाये रखने के लिए किये गए प्रयास बहुत सरानिया है, देश की नयपलिका के मान सम्मान को सर्वोपरी रखते हुए, समाज के सभी पक्षों ने, सामाजिक सांस्कृतिक संगटनों ने, सभी पक्षकारों ने बीते दिनों सभार पूर्ण एवं सकारात्मक वातावरन बनाने के लिए जो प्रयास किये वे स्वागत योग्य है, कोर्ट के निरने के बाद भी हम सब को मिलकर सोहार बनाये रखना है, अयुद्या पर सुप्रेम कोर्ट का जो भी फैसला आएगा, वो किसी की हार जीत नहीं होगी, देशवास योसे अपील है कि अफवाव पर ध्यान न दे, प्रशासन सभी की सुरक्षा वो प्रदेश में कानून विवस्ता को बनाये रखने के लिए पूरी तरह कटिबद्ध है, कोई भी व्यक्ति यदि कानून विवस्ता के साथ खिलवाड करने की कोशिश करेगा, तो उसके सक्त कारवाई की जाएगी